हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। मित्रों, RRb Ntpc स्पेशल न्यूज़ के बारे में बातचीत करेंगे जो अभी तक आपको किसी ने भी नहीं बताया है। जी हाँ, बिल्कुल ऑथेंटिकेटेड सोर्सेज से न्यूज़ आ रही है और ये न्यूज़ है कि क्यों स्थगित हुई है RRb Ntpc परीक्षा। जी हाँ, नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी की परीक्षा जो RRb रिक्रूटमेंट बोर्ड कराता है उसको लेकर बहुत बड़ी अपडेट है कि स्थगित तो होगी परीक्षा। परीक्षा आपकी बहुत पहले सितंबर, अक्टूबर, अगस्त से ही सारी चीज़ें देखने को मिलने वाली थी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। तो ये स्थगित हुई किन कारणों से, ये कारण आपके मन में भी अंतर्मन में चल रहा होगा कि आखिर परीक्षा हो क्यों नहीं रही है। तो इसको लेकर बड़ी अपडेट जाने की वजह निकली है और रेलवे अधिकारियों से सीधे RRb रिक्रूटमेंट सेल के अधिकारियों से बातचीत हुई इसको लेकर और उन्होंने परीक्षा में देरी की वजह बताई है। तो क्या परीक्षा अगले साल होगी, ये प्रश्न सबके जहन में ऑब्वियसली प्रश्न एक बनकर आ रहा है कि क्या अगले साल होगी परीक्षा, जो इतनी अब तो साल खत्म होने वाले लगभग दो महीने बचे हैं शेष। तो उस पर भी अधिकारियों के कई इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानने को मिले हैं। तो चलिए बात करते हैं सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की और जानते हैं कि क्यों स्थगित हुई RRb Ntpc परीक्षा और कब तक ये परीक्षा आयोजित की जानी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना मत भूलिएगा। तो मित्रों, ये है इंडिया एनडीटीवी इंडिया और इसके द्वारा ये अपडेट यहाँ पर निकल कर आ रही है। RRb Ntpc आखिर क्यों स्थगित हुई है Ntpc परीक्षा, रेलवे के अधिकारी ने ये वजह बताई है। तो चलिए इसको पूरा देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट है इसको लेकर खबर आती है इसको भी हम जान लेते हैं। तो मित्रों, रेलवे भर्ती बोर्ड यानी RRb ने हाल ही में एक नोटिस जारी कर Ntpc की भर्ती परीक्षा RRb Ntpc exam 2019 स्थगित करने की जानकारी दी। RRb ने नोटिस में लिखा, रोजगार सूचना में ये दिया गया था कि पहले स्टेज की कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा जून से सितंबर के बीच में आयोजित की जाएगी। हालांकि इसे स्थगित कर दिया गया है। परीक्षा का रिवाइज शेड्यूल RRb की सभी वेबसाइट पर प्रकाशित किया जाएगा। उम्मीदवारों को नियमित रूप से RRb की आधिकारिक वेबसाइट चेक करने की सलाह दी जाती है। हालांकि पैंतीस हज़ार से ज़्यादा पदों पर होने वाली ये भर्ती परीक्षा क्यों स्थगित की गई, इसको लेकर नोटिस में कोई भी जानकारी नहीं दी गई थी। अब इसको लेकर फिर उनसे बातचीत की गई अधिकारियों द्वारा, एनडीटीवी इंडिया के पत्रकारों द्वारा इसको लेकर बातचीत की गई कि क्या इसकी खास वजह है। लेकिन आप लोगों को पहले बता दें कि पैंतीस हज़ार पदों के लिए लगभग अगर आवेदन कर लें तो एक करोड़ छब्बीस लाख तीस हज़ार आठ सौ कुछ आपके आवेदन आए हैं, पैंतीस हज़ार दो सौ कुछ पदों के सापेक्ष, जो सबसे बड़ा कह सकते हैं कि आवेदन माना जाता है पूरे ऑल इंडिया से। दूसरी बात, आप लोगों को हमेशा चेक करते रहना है बीच-बीच में अपना, आ, बाकी हम लोग लेटेस्ट अपडेट आपको प्रोवाइड करते ही रहेंगे। तो चलिए बात करते हैं कि क्या है, किस कारण से ये इतना देरी हुई है और इसको शेड्यूल किया गया है आगे, क्या अगले साल परीक्षा हो जाएगी, ये एक अंतर्मन में प्रश्न आता है। तो सारे प्रश्नों का जवाब आपके RRb रिक्रूटमेंट सेल के अधिकारियों ने जवाब दिया।
तो बात आपको बताते हैं कि क्यों आखिर ये स्थगित हुआ है। तो ऐसे में रेलवे भर्ती बोर्ड के अधिकारी जो हैं उनसे संपर्क किया गया। रेलवे भर्ती बोर्ड के एक वरिष्ठ अधिकारी ने एनडीटीवी खबर से बातचीत में कहा कि RRb Ntpc की पहले स्टेज की परीक्षा स्थगित की गई है, क्योंकि अभी परीक्षा आयोजित करने के लिए एजेंसी की नियुक्ति का, का पर काम चल रहा है। यानी जो परीक्षा कराएगी एजेंसी उस पर उसकी नियुक्ति कौन सी बिना भेदभाव के, कौन सी बिना भ्रष्टाचारिता के उन आपकी एजेंसी हो जो एकदम सुचितापूर्ण पारदर्शी तरीके से परीक्षा कराए और योग्य अभ्यर्थियों का चयन सुनिश्चित करे, उसको लेकर एजेंसी के चयन का कार्य चल रहा है। एजेंसी की नियुक्ति प्रक्रिया जारी है और एजेंसी नियुक्त होने के बाद परीक्षा आपकी भर्ती परीक्षा आयोजित की जाएगी। और फिर इसके बाद प्रश्न पूछा गया कि क्या परीक्षा अगले वर्ष तक हो जाएगी, क्योंकि अब साल तो ख़त्म होने वाला है, तो इस पर आपके अधिकारी का क्या कहना है वो भी जान लेते हैं। तो अधिकारियों से पूछा गया कि इस साल की जगह अब Ntpc परीक्षा RRb Ntpc 2019 की परीक्षा अगले साल होगी। इस पर अधिकारी ने कहा साल खत्म होने में अभी समय है, नवंबर और दिसंबर बचा है, ऐसे में परीक्षा इस साल होगी या अगले साल ये तो एजेंसी की नियुक्ति के बाद ही साफ हो पाएगा। बाकी आपको बता दें कि रेलवे भर्ती बोर्ड 28 फरवरी को Ntpc के पैंतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया था। Ntpc यानी नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी पैंतीस हज़ार दो सौ आठ पद आपके एक करोड़ छब्बीस लाख तीस हज़ार आठ सौ पचासी उम्मीदवारों ने आवेदन किया, जो अपने आप में बहुत बड़ी वैकेंसी साबित होने वाली है अभ्यर्थियों के लिहाजा। तो इसको लेकर जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी उसको हम आपको तुरंत प्रोवाइड कर देंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए, ताकि जो जो अभ्यर्थियों के मन में ये बात हो कि अगले साल परीक्षा होगी, कब तक इसका नोटिफिकेशन आएगा, क्या रीज़न है इस पर भर्ती परीक्षा को स्थगित करने का, सारा कुछ आपको इस एक वीडियो में मिल गया होगा जवाब। तो मैक्सिमम शेयर कर दीजिएगा और बने रहिए हमारे साथ सारी लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you so much.